नमस्कार प्यारे साथियों, आप सभी के लिए एक और सरकारी गवर्नमेंट नौकरी का ऑफिशियल नोटिफिकेशन आउट हो चुका है और यहाँ फ्रेंड्स स्टेनोग्राफर की 30 वैकेंसी के साथ साथ और भी काफ़ी नॉन टीचिंग स्टाफ की वैकेंसी एक से एक बढ़कर आ चुकी है। और दोस्तों यहाँ पर मेडिकल रिकॉर्ड ऑफिसर हो गया, एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर हो गया, क्लर्क हो गया, ऐसे ही दोस्तों काफ़ी सारी वैकेंसी आ चुकी है जहां पर 10वीं पास, 12वीं पास और एनी ग्रेजुएट आप अप्लाई कर सकते हैं। सो आपने भी दोस्तों 12वीं पास कर रखी है और आपकी उम्र 18 से लेकर 40 साल है और आप चाहते हैं 2024 के अंदर सरकारी गवर्नमेंट नौकरी लगना, तो दोस्तों एक बार इस चैनल को आप अभी सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिएगा। आज की यह वैकेंसी आप देख सकते हैं उत्तर प्रदेश आयुर्विज्ञान विश्वविद्यालय सैफई इटावा की ओर से आ चुकी है, जो कि दोस्तों बिल्कुल आपकी सरकारी गवर्नमेंट नौकरी रहने वाली है। और यहां पर आपकी नंबर एक पे जो पोस्ट है सीनियर एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट की पोस्टें हैं। यहां आपकी सैलरी इक्यासी हजार सौ रुपये पर मंथ रहने वाली है और आपकी टोटल 30 वैकेंसी आ चुकी है। जनरल की 12 है, ओबीसी की 9 है, एससी की 6 और ईडब्ल्यूएस की 3 वैकेंसी है। आप 18 से लेकर 40 साल तक अप्लाई कर सकते हैं। यहां दोस्तों आपके पास ग्रेजुएशन के साथ साथ टाइपिंग का नॉलेज होना चाहिए। 25 वर्ड पर मिनट और 30 वर्ड पर मिनट हिंदी की आपकी जो टाइपिंग की स्पीड होनी चाहिए। दोस्तों नंबर सेकंड पे आपकी पोस्ट है स्टेनोग्राफर की और ये दोस्तों बिल्कुल सरकारी गवर्नमेंट नौकरी रहने वाली है। स्टेनोग्राफर में आप 30 वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। जनरल की 12 वैकेंसी है, ओबीसी की 9 वैकेंसी है, एससी की 6 है और ईडब्ल्यूएस की 3 वैकेंसी है। आपकी उम्र 18 से लेकर 40 साल के बीच होनी चाहिए और आप देख सकते हैं काफी हैंडसम आपकी सैलरी रहने वाली है इक्यासी हजार सौ रुपये पर मंथ। यहाँ दोस्तों स्टेनोग्राफर में आपके पास ग्रेजुएशन होना चाहिए, शॉर्ट हैंड का नॉलेज होना चाहिए। स्टेनोग्राफर की दोस्तों दोनों वैकेंसी आ चुकी है, हिंदी और अंग्रेजी दोनों स्टेनोग्राफर की वैकेंसी है। सो आपकी टाइपिंग की स्पीड 25 वर्ड पर मिनट हिंदी की और 30 वर्ड पर मिनट इंग्लिश की होनी चाहिए। बाकी दोस्तों अगर आप यहाँ जॉब लगताते हैं और आपकी टाइपिंग की स्पीड नहीं है तो दोस्तों आपको 2 साल का जो है टाइमिंग जो है दिया जाएगा टाइपिंग की स्पीड बढ़ाने के लिए। 2 साल के अंदर दोस्तों आपको 25 वर्ड पर मिनट टाइपिंग की स्पीड यहाँ पे करनी होगी। सो नंबर थर्ड पे आपकी पोस्ट है जूनियर मेडिकल रिकॉर्ड ऑफिसर की। यहाँ टोटल आपकी 3 वैकेंसी आ चुकी है। आपके पास कम से कम 12वीं पास और 12वीं में आपके पचपन प्रतिशत होने चाहिए। सो नंबर सेकंड पे आपकी पोस्ट है फार्मासिस्ट ग्रेड सेकंड की। यहाँ टोटल 10 वैकेंसी आ चुकी है। आपके पास बी फार्मा होना चाहिए।
सो नंबर फाइव पे आपकी वैकेंसी है जूनियर फिजियोथेरेपिस्ट की। दोस्तों फिजियोथेरेपिस्ट में आपकी उम्र 18 से लेकर 40 साल होनी चाहिए। आपकी टोटल पांच वैकेंसी आ चुकी है और आपके पास इंटरमीडिएट बारहवीं में होनी चाहिए या जो है साइंस में होने चाहिए। और सो साथ ही साथ दोस्तों अगर आपके पास कोई फिजियोथेरेपिस्ट में कोई डिग्री या डिप्लोमा है तो भी दोस्तों आप यहाँ अप्लाई कर सकते हैं। सो नंबर सिक्स पे आपकी वैकेंसी है जूनियर ऑक्यूपेशन, यहाँ पे जो है जूनियर ऑक्यूपेशनल थेरेपिस्ट की। यहाँ दोस्तों आपसे जो है बारहवीं पास मांगा गया और दोस्तों आपकी टोटल यहाँ पे चार वैकेंसी आ चुकी है। सो यहाँ आपकी फॉर्म फीस भी ली जाने वाली है। अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं तो आपकी फॉर्म फीस दो हजार तीन सौ साठ रुपये रहने वाली है। ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स के लिए तेईस सौ साठ रुपये रहने वाली है। एससी एसटी कैंडिडेट के लिए चौदह सौ सोलह रुपये फॉर्म फीस रहने वाली है। सो फ्रेंड्स यहाँ आप सभी को ऑनलाइन अप्लाई करना है। ये आपकी ऑफिशियल वेबसाइट रखी गई है W W W dot U P U M S dot A C dot in. यहाँ आपको फ्रेंड्स ऑनलाइन अप्लाई करना है और आपकी कोई भी डाउट्स इस भर्ती से संबंधित रहते हैं तो आप हमें वीडियो के कमेंट में पूछ सकते हैं। बाकी दोस्तों आप अप्लाई करने से पहले एक बार इनके पूरे नोटिफिकेशन को जरूर रीड कर लीजिएगा जो हमने हमारे Telegram channel study with HP Swami पर डाल रखा है। सो बात करें आपकी यहाँ पर दोस्तों जॉब लोकेशन की, तो जॉब लोकेशन दोस्तों आपका जो है उत्तर प्रदेश के अंदर रहने वाला है। सैफई इटावा में आपका जो यहाँ पे आयुर्विज्ञान संस्थान है वहां दोस्तों आपका जॉब लोकेशन रहेगा और उत्तर प्रदेश में ही आपका जो एग्जाम का प्रोसेस रहने वाला है। सो दोस्तों यहाँ आप 18 से लेकर 40 साल तक अप्लाई कर सकते हैं। आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है। और दोस्तों ऐसी वैकेंसी बहुत ही जो है कम देखने को मिलती है, काफी सालों बाद आई है, तो आप एक बार जरूर अप्लाई करिएगा। और दोस्तों अगर आप रोजाना ऐसे ही सरकारी गवर्नमेंट नौकरी की अपडेट सबसे पहले पाना चाहते हैं तो प्लीज एक बार इस चैनल को आप अभी सब्सक्राइब कीजिएगा। सो आज के लिए धन्यवाद। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में एक और बड़ी बम्पर सरकारी भर्ती के साथ।